और एक नए नए नेता बनाए lalan singh जी को। भैया, ये चारा घोटाले की आप बूम लगाते थे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। गृह मंत्री Amit Shah जी, जब आप 10 वर्ष के थे तब से मैं राजनीति कर रहा हूं। मेरे राजनीति के संघर्ष की शुरुआत 1974 के छात्र आंदोलन से हुई। पता नहीं आपने राजनीति की शुरुआत किस संघर्ष से की है। ये कहना है जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह मुंगेर सांसद lalan singh का। उन्होंने Amit Shah पर कटाक्ष बोला है और उनसे पूछा है कि आप बताएं कि आपके राजनीतिक जीवन का संघर्ष कब से शुरू हुआ। आप मात्र 10 साल के रहे होंगे तब से मैंने राजनीति में कदम रखा है और राजनीति के कई उतार चढ़ावों को देखा है, राजनीति में बहुत कुछ सफर किया है। अब ऐसे में आपको बता दें कि Amit Shah का 2 दिवसीय bihar दौरा शुरू हो चुका है, जहां पर उन्होंने bihar की सीमांचल से हुंकार भरी और जनता को संबोधित करते हुए उन्होंने lalan singh पर हमला बोला था और कहा था कि आजकल एक नए-नए नेता आ गए हैं lalan singh जी। अब Amit Shah के इस बयान पर bihar की राजनीति शुरू हो गई, bihar की सियासत शुरू हुई तो, अ, जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh ने Amit Shah पर पलटवार किया और lalan singh ने ये कहा कि मुझे नया-नया बताने वाले आपको ये बता दूं कि आप जब 10 वर्ष के थे तब से मैंने राजनीति में कदम रखा है। पहले हम आपको वो वीडियो क्लिप सुनवाएंगे जिस वीडियो क्लिप में Amit Shah lalan singh को लेकर मंच से बातें कह रहे हैं। तो पहले इस वीडियो क्लिप को देखिए।
और एक नए नए नेता बनाए lalan singh जी को। भैया, ये चारा घोटाले की आप बूम लगाते थे। अब
आपने इस वीडियो क्लिप को देखा। अब देखिए lalan singh ने, अ, इस बात को लेकर किस तरीके से Amit Shah पर पलटवार किया है अपने Twitter हैंडल के जरिए। lalan singh ने ट्वीट कर लिखा है, देश के माननीय जुमलेबाज गृह मंत्री Amit Shah जी, आप जब सिर्फ 10 वर्ष के रहे होंगे तब से मैं राजनीति में सक्रिय हूं। मेरा राजनीतिक जीवन 1974 के छात्र आंदोलन के संघर्ष के साथ प्रारंभ हुआ है। पता नहीं आपका राजनीतिक जीवन किस संघर्ष से शुरू हुआ है। जिसके बाद lalan singh ने एक और ट्वीट किया और लिखा, देश के माननीय जुमलेबाज Amit Shah जी, बड़बोला टिप्पणी अहंकार का घातक होता है, आपको आत्मचिंतन की सख्त जरूरत है। lalan singh ने Amit Shah को आत्मचिंतन करने का जो है वो उसकी सलाह दी और कहा कि आपको आत्मचिंतन करने की जरूरत है, क्योंकि अहंकार बेहद घातक होता है और आप अहंकार में डूबे हुए हैं, तभी तो इस प्रकार की टिप्पणी कर रहे हैं, बड़बोले तरीके से कुछ भी बोलते हुए नजर आ रहे हैं। आपको क्या लगता है कि मैं राजनीति में नया-नया हूं? मैंने राजनीति की शुरुआत 1974 से ही की थी, तब तो आपने राजनीति का नाम भी नहीं सुना होगा। दरअसल Amit Shah ने पूर्णिया से हुंकार भरते हुए bihar की नई महागठबंधन की सरकार के खिलाफ कई बड़ी बातें बोली। उन्होंने आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव सहित सूबे के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जबरदस्त हमला बोलते हुए कई तरह के आरोप लगाए, कहा कि बीजेपी के साथ उन्होंने धोखा दिया है, bihar की जनता के साथ धोखा देने का काम कर रही है यहाँ की सरकार, bihar की जनता को ठग रही है, बेवकूफ बना रही है। उन्होंने बीजेपी की तारीफ की और इन्हीं सब कड़ियों के बीच उन्होंने lalan singh का नाम लिया और कहा कि आजकल नए नए नेता आए हैं lalan singh. दरअसल कयासों के बाजार में ये भी एक चर्चा है कि lalan singh ने ही bihar एनडीए का रिश्ता तोड़वाया, lalan singh का ही सबसे बड़ा हाथ है bihar की नई महागठबंधन की सरकार बनाने में, क्योंकि lalan singh को बीजेपी से नफरत है। और अब इन्हीं सारी बातों की कड़ी को जोड़ते हुए Amit Shah ने lalan singh पर जो है वो कटाक्ष किया था, जिसके बाद lalan singh को ये बात बर्दाश्त नहीं हुई और lalan singh ने Amit Shah पर जबरदस्त हमला बोलते हुए वो वीडियो क्लिप साझा करते हुए Amit Shah की राजनीतिक जीवन पर, उनकी राजनीतिक संघर्ष पर सवाल उठाया। उनसे पूछ दिया कि आखिरकार आप ही बताइए कि आपके राजनीतिक जीवन का संघर्ष कहां से शुरू हुआ है, आप मुझे नया नया नेता कह रहे हैं। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।